दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, मेरी बातें ध्यान से सुन लीजिए। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं दोस्तों जो कहते हैं कि तुम्हारा पढ़ाया हुआ अगर दस भी क्वेश्चन नहीं आया तो तुम्हें कमेंट बॉक्स बंद करना पड़ेगा। दोस्तों जो लोग मेरी वीडियो को देखे हैं या फिर जो लोग मुझसे पढ़े हैं वो जानते हैं 22 से 23 प्रश्न ऐसे हैं जो मेरे पढ़ाए हुए आए हैं इस परीक्षा में, ठीक है। तो मैं मानता हूँ हालांकि ये नंबर कम है, मुझे इसे बढ़ाना पड़ेगा, 35 से प्लस करना होगा, 35 प्लस, ठीक है। तो मैं इसके लिए सॉरी बोलता हूँ दोस्तों आप लोगों से। बाकी आज हम कवर करने वाले हैं दोस्तों फोर्थ सेमेस्टर एग्जामिनेशन 2023 हिस्ट्री का, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड 1848 1950 एडी, ठीक है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न पूछा था दोस्तों कि प्राग की संधि का हस्ताक्षर कब हुआ था? तो प्राग की संधि का हस्ताक्षर अठारह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। देखिए दोस्तों ये जो छोटा सा टिक मैंने किया है ये सारे क्वेश्चंस मैंने कराए थे आप लोगों को, ठीक है। प्रश्न नंबर दूसरा पूछा था दोस्तों इसमें, ड्यूमा किस देश की संसद थी? तो ड्यूमा रूस की संसद थी, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन पूछा था दोस्तों, बिस्मार्क ने गेस्टाइन का समझौता किस देश के साथ किया था? तो ऑप्शन नंबर बीस में सही था दोस्तों, ऑस्ट्रिया के साथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर चार है, जॉलवेरिन किस प्रकार का संघ था? तो जॉलवेरिन आर्थिक प्रकार का संघ था, यानी ऑप्शन नंबर डी सही है। दोस्तों आपके 40 में से कितने प्रश्न सही हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर पाँच है, कालबार्स के नियमों को पारित करने वाला प्रमुख व्यक्ति कौन था? तो ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, मैटरनिख, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर छः कह रहा है, मैजनी ने यंग इटली नामक संस्था की स्थापना कहाँ की? तो मैं सॉरी it France में की थी। मैजनी ने यंग इटली नामक संस्था फ्रांस में स्थापित की थी, ठीक है। प्रश्न नंबर सात है दोस्तों, मैजनी का जन्म कब हुआ था? तो ये प्रश्न गलत दिया दोस्तों, मैजनी का जन्म 1805 ईस्वी में हुआ था, मैंने कराया था ये भी क्वेश्चन आपको, ठीक है। देखिए टिक मैंने भी लगाया है, लेकिन ये क्वेश्चन गलत है। इस क्वेश्चन का नंबर आपको मिलेगा चाहे आप सही लगाए रहें या गलत लगाए हों, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किस देश में कार्बोनरी नामक संगठन स्थापित हुआ? तो इटली में कार्बोनरी नामक संगठन स्थापित हुआ। दोस्तों एक लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए आपसे। प्रश्न नंबर नौ है दोस्तों, रक्त एवं लौह की नीति का प्रतिपादक निम्नलिखित में से कौन था? तो बिस्मार्क था, ऑप्शन नंबर ए इसमें सही था।
प्रश्न नंबर दस है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का अधिकार कितने देशों के पास है? तो ये पाँच देशों के पास है। ऑप्शन नंबर बी सही था इसमें। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ स्थित है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी सही था दोस्तों इसमें। प्रश्न नंबर बारह है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना किस वर्ष हुई? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 1945 में हुई थी। कब हुई थी? 24 अक्टूबर, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945। ये भी क्वेश्चन मैंने कराया था दोस्तों। देखिए तेरहवां क्वेश्चन में मैंने कराया था, जो ये छोटा सा टिक लगा हुआ है, ठीक है, वो सारे क्वेश्चंस मैंने कराए थे दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा देश धुरी शक्तियों का सदस्य नहीं था? तो ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों इसमें, जापान, ठीक है। जर्मनी, इटली और ऑस्ट्रिया ये धुरी सदस्य थे, जापान नहीं था, ठीक है। प्रश्न नंबर चौदह है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान निम्नलिखित में से किस देश ने पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया था? तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही था दोस्तों, जापान। प्रश्न नंबर पंद्रह है, पेरिस शांति सम्मेलन का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस देश के राष्ट्रपति ने किया था? ठीक है, ये भी क्वेश्चन मैंने कराया हुआ था दोस्तों, फ्रांस के राष्ट्रपति, ठीक है। प्रश्न नंबर सोलह है दोस्तों, सेडान के युद्ध में किस देश की हार हुई थी? तो सेडान के युद्ध में फ्रांस की हार हुई थी। ऑप्शन नंबर डी सही था इसमें। प्रश्न नंबर सत्रह है दोस्तों, कैवूर किस वर्ष पीडमांट का प्रधानमंत्री बना? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, अट्ठारह सौ अड़तालीस में कैवूर पीडमांट का प्रधानमंत्री बना था। प्रश्न नंबर अट्ठारह है, निम्नलिखित में से किसने लाल सेना का गठन किया था? तो ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, ट्रॉट्स्की ने लाल सेना का गठन किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस है, बोल्शेविक क्रांति के समय रूस का जार कौन था? तो ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, निकोलस द्वितीय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बीस है दोस्तों, प्रश्न नंबर बीस है, वर्साय की संधि कब हुई थी? तो वर्साय की संधि अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस को हुई थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर इक्कीस कह रहा है, उन्नीस सौ उन्नीस के पेरिस शांति सम्मेलन के समय इटली का प्रधानमंत्री कौन था? तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, ऑरलैंडो, ठीक है, ऑरलैंडो। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बाईस है, लेनिन का जन्म कब हुआ था? तो लेनिन का जन्म दोस्तों अट्ठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। कहीं कहीं ऑप्शन में अट्ठारह सौ सत्तर आता है, ये भी ध्यान रखिएगा, अट्ठारह सौ उनहत्तर या अट्ठारह सौ सत्तर, ठीक है। प्रश्न नंबर तेईस है दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति विल्सन ने अपने चौदह सूत्रों की घोषणा की थी। तो तेईस का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, आठ जनवरी उन्नीस सौ अट्ठारह, ठीक है।
प्रश्न नंबर चौबीस है दोस्तों, ओवन यंग योजना उन्नीस सौ उनतीस के अंतर्गत जर्मनी को क्षतिपूर्ति की रकम कितने वर्षों में अदा करनी थी? तो चौबीस का ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, इकसठ वर्षों में। प्रश्न नंबर पच्चीस है दोस्तों, उन्नीस सौ उन्नीस के पेरिस शांति सम्मेलन के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री दोस्तों, उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री लॉर्ड जायस था। ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस के पेरिस शांति सम्मेलन के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री लॉर्ड जायस था। ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छब्बीस है दोस्तों, प्रॉब्लम्स ऑफ लेनिनिज्म नामक पुस्तक का लेखक कौन था? तो ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, स्टालिन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्ताईस है। प्रश्न नंबर सत्ताईस कह रहा है, रोम बर्लिन धुरी कब अस्तित्व में आया? तो रोम बर्लिन धुरी अठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ छत्तीस में अस्तित्व में आया। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही है सत्ताईस का। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, उन्नीस सौ उन्नीस के पेरिस शांति सम्मेलन में वर्साय की संधि किस देश के साथ की गई थी? तो वर्साय की संधि दोस्तों जर्मनी के साथ की गई थी। ऑप्शन नंबर डी सही है। जर्मनी को ही सभी इसमें माना गया था। सॉरी, उनतीस नंबर है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन पेरिस शांति सम्मेलन के चार बड़ों में चार बड़ों की परिषद का सदस्य नहीं था? तो उनतीस का ऑप्शन नंबर डी है जापान। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर तीस है, क्रीमियाई युद्ध में कैवूर ने इटली की सेना किसके विरुद्ध भेजी? तो रूस के विरुद्ध भेजी थी। ऑप्शन नंबर बी सही है तीस का। प्रश्न नंबर इकतीस है दोस्तों, चार्ल्स अल्बर्ट कहाँ का राजा था? तो चार्ल्स अल्बर्ट पिडमिंड सरनेडियो का राजा था। इकतीस का ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बत्तीस है, सेडोवा के युद्ध के पश्चात ऑस्ट्रिया और प्रसा के बीच कौन सी संधि हुई थी? तो फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। ऑप्शन नंबर सी सही है तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस है दोस्तों, बिस्मार्क को प्रसा का चांसलर कब नियुक्त किया गया था? तो बिस्मार्क को प्रसा का चांसलर अट्ठारह सौ बासठ में नियुक्त किया गया था। चौंतीस का सी सही है। प्रश्न नंबर पैंतीस है दोस्तों, किसने कहा कि कार्बोनरी के पास न कोई कार्यक्रम था, न कोई आस्था और न ही कोई ऊंचे आदर्श? तो मैजनी ने कहा था। पैंतीस का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर छत्तीस है दोस्तों, सेडोवा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो सेडोवा का युद्ध अट्ठारह सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था। छत्तीस का ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों।
दोस्तों जर्मनी को ही युद्ध का मुजरिम माना गया था, इसलिए उसे इकसठ वर्ष में इकसठ वर्ष में सभी कर्ज अदा करने के लिए कहा गया था। ठीक है, प्रश्न नंबर सैंतीस है दोस्तों, जर्मनी के एकीकरण का वास्तविक शिल्पकार कौन था? तो जर्मनी के एकीकरण का वास्तविक शिल्पकार बिस्मार्क था। ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर अड़तीस दोस्तों, नेपोलियन थर्ड के जीवन का अंतिम युद्ध निम्नलिखित में से कौन था? तो ऑप्शन नंबर डी है वाटरलू का युद्ध। ठीक है, प्रश्न नंबर उनतालीस है दोस्तों, सेडोवा के युद्ध में किस देश की पराजय हुई थी? तो सेडोवा के युद्ध में ऑस्ट्रिया की पराजय हुई थी। उनतालीस का बी सही है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में बिस्मार्क ने नेपोलियन थर्ड के साथ एक गुप्त संधि कहाँ की थी? तो बैरिट्ज में की थी। चालीस का सी सही है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आप अगले सेमेस्टर में, फिफ्थ सेमेस्टर में भी आप हमारे साथ जुड़े रहें। दोस्तों उम्मीद है आपके चालीस में से तीस से पैंतीस प्रश्न सही हुए होंगे। ठीक है, कमेंट में बताइएगा कितने प्रश्न सही हुए हैं। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।